हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो माई चैनल पर्पल क्रियेशन्स प्लीज सब्सक्राइब आर चैनल एंड डोंट फर्गेट तो हिट बेल आइकन आज इस वीडियो में आपके लिए क्रोशिय का हैड़ बेंड लेकर आई हूँ वो साथ साल के बेबी का है लड़की का है मतलब ये मैं बताती हूँ आपको आप बड़ा भी बना सकती है और छोटा भी बना सकती है मैंने साथ साल की बच्ची का बनाया है ये देखिए इस तरीके से पहले ये नौट बनाई है पहले फिर इसके बाद ये चेन बनाना से स्टार्ट कर रही हूँ इस तरीके से ये चेन बनानी है स्टार्टिंग में पहले आप अपने हिसाब से उसकी नंबाई रख सकती है मैंने इसके लिए 95 चेन्स बनाई है इस तरीके से मैंने 95 चेन्स बनाई है ये देखिए पूरे ये 95 चेन्स है अब ये फस्ट रो कंपलीट हो गई है अब हम सेकिंड रो बनाते हैं इस चेन को छोड़के अगली चेन में सिंगल क्रोशेट सिंगल क्रोशे भी बनेगा इसमें पूरे पैटन में पहले स्टार्टिंग में ये स्टार्टिंग बेस लाइन है पहले इस तरीके से बनाएंगे सिंगल क्रोशेट हर चेन में सिंगल क्रोशे पूरी रोशी तरे से बनेगी हम यह बता है यह देखिए मैंने पूरी रोव बना लिया अब इसके बाद यह लास्ट वाला है नेक्स्ट रोव स्टार्ट करने से पहले हम पहले इसमें एक चेन बनाते हैं तो इसको टर्न किया अब हमें यह बैक लूप है बैक लूप से सिंगल क्रोशे करना है इस तरीके से यह बैक लूप है आप यह बैक लूप से पूरा पैटन अभी इस तरीके से बने गया है बैक लूप से ही यह यह सिंगल क्रोशे करना है इस पूरा पैटन अभी इस तरीके से बनेंगा आप यह बैक लूप से बनेंगा लूप पूरा पैटन अभी इस तरीके से बनेंगा इस पूरा पैटन अभी अब्हां है इस तरीके से बनेंगा झाल झाल पूरा पैटर्न अब इसी तरीके से बनेगा, बैक लूप से सिंगल क्रोशे करना है, यह देखिए, दूसरी रो भी मैंने कम्प्लीट कर लिए, अब इसकी लास्ट वाला यह है स्टेच बना रही हूं, एक चेन बनाई, इसको टर्न किया, फिर इसी तरह से रिपीट करना है, यह बैक लूप से बनाना है, यह देखिए, बैक लूप से सिंगल क्रोशे, यह देखिए, इस तरह से यह पैटन बनता जाएगा, पूरा पैटन इसी तरह से बनेगा बैक लूप से, और मुझे इस तरह से इसके लिए नौ लाइने बनानी है, अभी मैं बताती हूं आपको, यह मैंने नौ रो बना ली है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, आप अपने इसाब से कम जादा भी बना सकती है, अब इसको कम भी कर सकती है चुड़ाई में और बढ़ा भी सकती है, और इसमें उल्टा सीधा दोनों तरफ से एक साथ है, कहीं से भी आप इसे जोड सकती है, अब मैं इसको बंद करके, यहां से जोड दिया हूँ, यह देखिए, इतना मैंने कम्प्लीट कर लिया यह, अब इन दोनों, यहां से जोड देंगे, यहां से जोड़ा है, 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 यहां कि यह देखिए इस तरीके से यह जूड़ गया है और हम इसको सीधा कर देंगे अब हम इसको इस तरीके से इसको सिल देंगे आपस में इस तरीके से बनाते हुई है एक बर मैं फिर बता देती हूं इसको ऐसे किया बीच वाले को ऐसे और इस वाले हिस्से को भी ऐसे लगा दिया और ये बो की तरह बन जाता है, बो स्टाइल ये हेड बैंड है, इसको मैं चारो लेयर को सिल देती हूं इस खिल दे अब इसके बाद से ओल्टी साइड से सिपका कर जेते हैं अब हम इसके लिए बीच में बनाने के लिए ये देखें इस तरीके से बनाते हैं स्लिप नॉट बनाके एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा चेन बनाके इसको पहले हम देख लेते हैं इसको नाप के पंदरा चेन सही आएंगी इसकी पंदरा चेन बना लिए अब हमें यही पैटन बनाना इसमें यह देखिए फस्ट चेन को छोड़ते हुए दूसरी चेन में सिंगल क्रोशे पूरी रो में सिंगल क्रोशे है फ करोशे है गुए दूसरी तो चेंगल कि टूस बनाना पुम्टभर हBझव हुए जाई यही हम चोपने तो अभने के चाल है आम झाल की जुए खेनान लिए इसको तरन करा यह पैक्टन इसी तरीके से बनेगा बैक लूप से जैसे हमने पहले बनाए फोर रोस करनी इसमें इस तरीके से बनेगा यह यह देखिए फोर रोस कंप्टीड हो गई है कर दागी को कट कर लेते हैं कर दागी को कट कर लेते हैं अब यह हम इस तरीके से इसको इसके चारों तरफ से इस तरीके से लगा देते हैं और इसकी सिलाई कर देते हैं अभी मैं सिलाई करके इसको दिखाते हूं आपको कर दो कर देते हैं आपको और दो आपको कुछ कर दिते कि रहे जीड़ी थे क्या पत्ती यहे, पत्त प्रक्टॉण में, देते झाल झाल